नमस्कार, आइए जानते हैं कुछ जनरल नॉलेज के बारे में। तो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल किसे कहा जाता था? मतलब भारत का प्रथम गवर्नर जनरल किसे और कब बनाया गया था? तो उत्तर होगा वारेन हेस्टिंग्स को सत्रह सौ तिहत्तर में। वारेन हेस्टिंग्स को सत्रह सौ तिहत्तर में भारत का प्रथम गवर्नर बनाया गया था। उत्तर हो प्रथम प्रश्न होगा, प्रथम मैसूर युद्ध कब और किनके बीच लड़ा गया था? तो उत्तर होगा सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में अंग्रेज, मराठा एवं हैदर, हैदराबाद के निजाम की संयुक्त फौज तथा हैदर अली की फौज के बीच लड़ा गया था। मद्रास की संधि कब और किनके बीच हुई थी? तो उत्तर होगा सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में अंग्रेज तथा मैसूर के शासक हैदर अली के बीच। द्वितीय मैसूर युद्ध कब और किनके बीच हुआ था? तो उत्तर होगा सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में अंग्रेज तथा हैदर अली के बीच हुआ था। हैदर अली की मृत्यु कब हुई थी? उत्तर होगा सत्रह सौ बयासी ईस्वी में। मंगलौर की संधि कब और किनके बीच हुई थी? तो उत्तर होगा सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में अंग्रेज और हैदरा, हैदर अली के पुत्र टीपू सुल्तान के बीच। तृतीय मैसूर युद्ध कब और किनके बीच हुआ था? तो उत्तर होगा सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच। टीपी टीपू सुल्तान की राजधानी कहाँ थी? तो उत्तर होगा श्रीरंगपट्टनम में। चतुर्थ मैसूर युद्ध कब और किनके बीच लड़ा गया था? तो उत्तर होगा सतर सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच। टीपू सुल्तान की मृत्यु कब और कैसे हुई थी? तो उत्तर होगा सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में चतुर्थ मैसूर युद्ध में वह अंग्रेजों से लड़ते हुए मारा गया था। प्रथम मराठा युद्ध कब और किनके बीच लड़ा गया था? तो उत्तर होगा सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में मराठा और अंग्रेजों के बीच। तो ये है कुछ जनरल नॉलेज के प्रमुख सवाल जो इतिहास से संबंधित है। तो इसी तरह की प्रमुख जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। मैं हमेशा इसी तरह की खूबसूरत जानकारी लेकर के अपने चैनल dehati man पर हाजिर होता रहता हूं दोस्तों। लेकिन एक बात की कमी होती है कि कोई सब्सक्राइब नहीं करता है। जब सब्सक्राइब नहीं करता है तो मनोबल एकदम डाउन हो जाता है। टू टू टू।